Myself Dr. Manju Meena, Assistant Professor in Chemistry from Government College Kota. आज हम न्यूक्लियर मैग्नेटिक रेजोनेंस स्पेक्ट्रोस्कोपी का अध्ययन करेंगे। नाभिकीय चुंबकीय स्पेक्ट्रोस्कोपी या न्यूक्लियर मैग्नेटिक रेजोनेंस और NMR SPECTROSCOPY क्या होती है? हम जानते हैं कि इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर चक्कर लगाने के साथ साथ अपने अक्ष पर भी घूर्णन करते हैं, जिससे उनका चक्रण कोणीय संवेग उत्पन्न होता है, जिसका मान under root S bracket S plus one bracket close into H upon two pi के बराबर होता है, जहां एस चक्रण क्वांटम संख्या है। हम यह भी जानते हैं कि इलेक्ट्रॉन की चक्रण क्वांटम संख्या का मान हाफ होता है, जो कि प्लस हाफ अथवा माइनस हाफ हो सकता है। इन इलेक्ट्रॉनों की ही भांति कई नाभिक भी ऐसे होते हैं जो चक्रण करते हैं और उनके चक्रण कोणीय संवेग का मान under root I bracket I plus one bracket close into H upon two pi के बराबर होता है और आई है नाभिक की चक्रण क्वांटम संख्या। लेकिन नाभिक के लिए आई के कई प्रकार के मान होते हैं, जो नाभिक में विद्यमान न्यूक्लियन अर्थात प्रोटॉन व न्यूट्रॉन की संख्या पर निर्भर करते हैं। नाभिक में विद्यमान प्रत्येक न्यूट्रॉन व प्रोटॉन चक्रण करता है और आई इन समस्त चक्रणों का परिणामी मान होता है। आई का मान शून्य, पूर्ण संख्या अथवा अर्ध अर्धपूर्ण संख्या भी हो सकती है। कुछ प्रमुख नाभिकों की द्रव्यमान संख्या, परमाणु संख्या एवं उनके चक्रण क्वांटम संख्याओं के मान निम्न सारणी में दिखाए गए हैं। यदि द्रव्यमान संख्या सम है और उसकी परमाणु संख्या भी सम है तो चक्रण क्वांटम संख्या का मान शून्य है। उदाहरण के लिए carbon C twelve, oxygen eight sixteen, जिनकी द्रव्यमान संख्या का मान सम या इवन है और उनके परमाणु संख्या का मान विषम है तो चक्रण क्वांटम संख्या का मान वन, जैसे कि one H two, seven N fourteen. कुछ विषम द्रव्यमान संख्या वाले और उनकी परमाणु संख्या विषम या सम है, उनकी चक्रण क्वांटम संख्या का मान अर्धपूर्ण संख्या हाफ है, जैसे कि one H one, six C thirteen, seven nitrogen fifteen, nine fluorine nineteen, fifteen phosphorus thirty one. इसी प्रकार थ्री बाई टू यदि चक्रण क्वांटम संख्या का मान है, उसके उदाहरण है five boron eleven, seventeen chlorine thirty five, thirty five bromine seventy nine. जिनकी चक्रण क्वांटम संख्या का मान फाइव अपॉइंट टू है, उसका एग्जाम्पल है एट ऑक्सीजन सेवनटीन। जिसकी चक्रण क्वांटम संख्या का मान सेवन अपॉइंट टू है, उसका एग्जाम्पल है Thirteen V fifty one and twenty seven cobalt fifty five. जिन नाभिकों के लिए चक्रण क्वांटम संख्या का मान शून्य है, उनका कोई कोणीय संवेग नहीं होता है और वे कोई चुंबकीय आघूर्ण भी उत्पन्न नहीं करते हैं। अतः ऐसे नाभिक के लिए NMR SPECTROSCOPY नहीं होती है। इसके विपरीत जिन नाभिकों के चक्रण क्वांटम संख्या का मान हाफ है, जैसे कि हमने प्रीवियस टेबल में देखा था one H one, six carbon thirteen, nine fluorine nineteen आदि, ये सभी NMR SPECTROSCOPY के प्रति एक्टिव या सक्रिय होते हैं। ये नाभिक जब नाभिकीय अक्ष पर चक्रण करते हैं तो इस नाभिकीय आवेश के चक्रण के फलस्वरूप एक चुंबकीय द्विध्रुव उत्पन्न होता है और ये नाभिक सूक्ष्म चुंबकों की भांति व्यवहार करने लगते हैं। उदाहरणार्थ वन एच वन के नाभिक अर्थात प्रोटॉन के चक्रण से उत्पन्न चुंबकीय आघूर्ण को हम निम्न चित्र के अंदर देख सकते हैं, जहां की वह नाभिकीय अक्ष की तरफ भी घूर्णन हो रहा और साथ में नाभिक की यहाँ पर आई बराबर हाफ वाले समस्त नाभिकों का प्रोटॉन की भांति एक साथ गोलाकार आवेश वितरण होता है और जिसके चक्रण से चुंबकीय द्विध्रुव उत्पन्न होता है। क्वांटम यांत्रिकी के अनुसार कोई नाभिक एक समांग चुंबकीय क्षेत्र में कितने अभिविन्यास ग्रहण कर सकता है, यह उसके चक्रण क्वांटम संख्या आई पर निर्भर करता है और अभिविन्यासों की संख्या का निर्धारण निम्न सूत्र के द्वारा हो सकता है, two I plus one. I बराबर हाफ के लिए नाभिकों के दो प्रकार के अभिविन्यास होते हैं। फर्स्ट, घड़ी की सुई की दिशा में अर्थात क्लॉकवाइज, जब चक्रण का मान प्लस हाफ होगा और उसके द्वारा उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र लगाए गए बाह्य चुंबकीय क्षेत्र के साथ संरेखित या अलाइंड होगा, नाभिक की यह अवस्था निम्न ऊर्जा स्तर पर होती है। सेकंड है घड़ी की सुई की विपरीत दिशा में या एंटी क्लॉकवाइज, जब चक्रण का मान माइनस हाफ होगा और उससे उत्पन्न चुंबकीय द्विध्रुव बाह्य चुंबकीय क्षेत्र के विरुद्ध संरेखित होगा। नाभिक की यह अवस्था उच्च ऊर्जा स्तर की होती है, अतः ऐसे नाभिकों के लिए ऊर्जा के दो स्तर बन जाते हैं, जिसे हम निम्न चित्र के अंदर देख सकते हैं। चुंबकीय क्षेत्र की अनुपस्थिति में आई बराबर हाफ, लेकिन चुंबकीय क्षेत्र जैसे लगाया जाए तो चक्रण का मान प्लस हाफ और माइनस हाफ। प्लस हाफ मतलब चुंबकीय क्षेत्र की सिद्ध में क्लॉकवाइज, और माइनस हाफ चुंबकीय क्षेत्र की विपरीत दिशा में अर्थात एंटी क्लॉकवाइज, जिसे हम निम्न प्रकार से भी देख सकते हैं कि जब चुंबकीय बाह्य चुंबकीय क्षेत्र बी ज़ीरो लगाया जाता है तो जब संरेखित अवस्था में होते हैं तो दोनों पोल उसी दिशा में होंगे, और जब विपरीत दिशा में या एंटी क्लॉकवाइज चक्रण होगा तब इनके पोल चेंज हो जाते हैं। जैसा कि हम यहाँ देख सकते हैं कि बाह्य चुंबकीय क्षेत्र के विपरीत दिशा में संरेखित या उच्च ऊर्जा अवस्था में होता है और ये वाला बाह्य चुंबकीय क्षेत्र की दिशा में संरेखित है अर्थात निम्न ऊर्जा अवस्था में है। इस प्रकार प्रबल चुंबकीय क्षेत्र के प्रभाव से स्पिन या चक्रण क्वांटम संख्या आई बराबर हाफ वाले नाभिक दो प्रकार की ऊर्जा अवस्था में पृथक हो जाते हैं। इस प्रकार की परिस्थिति में नाभिक कम ऊर्जा युक्त रेडियो आवृत्ति टेन की पावर सेवन टू टेन की पावर एट हर्ट्ज वाले विकिरणों से ऊर्जा का अवशोषण करके कम ऊर्जा स्तर से उच्च स्तर पर चले जाते हैं। किसी नाभिक द्वारा ऊर्जा का अवशोषण जो कि लगाए गए चुंबकीय क्षेत्र के सापेक्ष नाभिकीय चक्रण को परिवर्तित करता हो, अनुनाद अवशोषण या रेजोनेंस एब्जॉर्प्शन कहलाता है। और इस प्रकार के अवशोषण से प्राप्त स्पेक्ट्रम को नाभिकीय चुंबकीय अनुनाद या न्यूक्लियर मैग्नेटिक रेजोनेंस स्पेक्ट्रम कहते हैं। यौगिकों के एनएमआर स्पेक्ट्रा से उनकी संरचना के बारे में काफ़ी महत्वपूर्ण जानकारियाँ प्राप्त होती है। यौगिकों की संरचना ज्ञात करने की इस तकनीक को ही हम NMR SPECTROSCOPY कहते हैं। जब चुंबकीय क्षेत्र में यदि चक्रण करने वाले नाभिक हाइड्रोजन हो तो इस प्रकार की स्पेक्ट्रोस्कोपी को प्रोटॉन या H one N M R spectroscopy कहते हैं। चूँकि हाइड्रोजन के नाभिक केवल एक प्रोटॉन होता है, अतः इस स्पेक्ट्रोस्कोपी को प्रोटॉन चुंबकीय अनुनाद या proton magnetic resonance PMR spectroscopy कहते हैं। चक्रण करते हुए प्रोटॉन एवं सूक्ष्म छड़ की चुंबकता को हम इस चित्र की सहायता से समझ सकते हैं। जब चक्रण करता हो प्रोटॉन संबंध नॉर्थ पोल और साउथ पोल, इसके अंतर्गत जब बाह्य चुंबकीय क्षेत्र लगाया जाता है तो निम्न प्रकार से चुंबकीय आघूर्ण उत्पन्न होता है। इसी प्रकार से यदि सूक्ष्म छड़ चुंबक के संबद्ध चुंबकीय क्षेत्र लगाया जाता है तो उसमें भी प्रोटॉन के जैसे ही चुंबकीय आघूर्ण उत्पन्न होता है। इसके आधार पर कह सकते हैं कि हम एक सूक्ष्म चुंबक और एक चक्रण करते हुए प्रोटॉन के चुंबकीय क्षेत्र में समानता प्रदर्शित होती है। हाइड्रोजन के नाभिक या प्रोटॉन धनावेशित होने के कारण एक सूक्ष्म छड़ की भांति कार्य करते हैं और उसके आसपास चुंबकीय बल रेखाएँ उत्पन्न करते हैं। तो हम यहाँ देख सकते हैं कि प्रीवियस चित्र में देख सकते हैं कि निम्न प्रकार से रेखाएँ उत्पन्न होती हैं। किसी चुंबकीय क्षेत्र की अनुपस्थिति में प्रोटॉन का चुंबकीय आघूर्ण बेतरतीबी से अभिविन्यासित होता है। यहाँ पर कोई चुंबकीय क्षेत्र नहीं है, लेकिन जैसे ही चुंबकीय क्षेत्र बी जीरो लगाया जाता है तो सैंपल को जब इस चुंबकीय क्षेत्र में हम रखेंगे तो उसके प्रोटॉन एक संभावित अभिविन्यास को ग्रहण कर लेते हैं। बाह्य चुंबकीय क्षेत्र के सापेक्ष संरेखित या अलाइंड चक्रण वाले अल्फा चक्रण वाले अथवा विपरीत बीटा चक्रण अवस्था वाले अभिविन्यास को ग्रहण कर लेते हैं। प्रोटॉन को निम्न ऊर्जा स्तर से उच्च ऊर्जा स्तर तक जाने में कितनी ऊर्जा की आवश्यकता पड़ेगी, यह चुंबकीय क्षेत्र बी जीरो की तीव्रता पर निर्भर करती है। एनएमआर के समीकरण के द्वारा हम चुंबकीय विकिरणों की आवृत्ति को निम्न सूत्र की सहायता से ज्ञात कर सकते हैं। न्यू बराबर gamma B zero upon two pi, जहाँ पर न्यू है आवृत्ति जो कि हर्ट्ज में नापते हैं, बी जीरो है चुंबकीय क्षेत्र की शक्ति जिसे हम गॉस में मेजर करते हैं, और वाई गामा है मैग्नेटोजायरिक अनुपात जो कि नाभिकीय स्थिरांक होता है और प्रोटॉन के लिए इसका मान 26,753 होता है। अतः यदि 1.41 tesla, 1 tesla is equals to ten के पावर फोर गॉस चुंबकीय क्षेत्र लगाया जाए तो अवशोषण की आवृत्ति सिक्स इंटू टेन के पावर सिक्स हर्ट्ज या सिक्सटी मेगा हर्ट्ज होती है, जबकि सेवन पॉइंट जीरो टेस्ला चुंबकीय क्षेत्र लगाने पर अवशोषण की आवृत्ति थ्री हंड्रेड इंटू टेन के पावर सिक्स हर्ट्ज या थ्री हंड्रेड मेगा हर्ट्ज हो जाएगी। जैसा कि हम यहाँ देख सकते हैं कि जब चुंबकीय क्षेत्र लगाया जाता है तो डेल्टा ई का मान, जब B zero one point four tesla है तो डेल्टा ई का मान बी बराबर सिक्स मेगा हर्ट्ज, और जब बी जीरो बराबर सेवन पॉइंट जीरो फोर टेस्ला है तो डेल्टा ई का मान है थ्री हंड्रेड मेगा हर्ट्ज। किसी पदार्थ का एनएमआर स्पेक्ट्रम ज्ञात करने के लिए हम आवृत्ति को स्थिर रखकर उसके चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता को परिवर्तित करते हैं। जबकि हमने प्रीवियस क्लास में देखा, पढ़ा भी था कि यूवी और आईआर में इसके विपरीत होता है। वहाँ पर एक निश्चित चुंबकीय क्षेत्र में रखकर उस पर से लगातार परिवर्तित होती हुई आवृत्ति के विकिरण गुजारने पर स्पेक्ट्रम प्राप्त होता है, लेकिन एनएमआर में इसके विपरीत है। अतः चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता के जिस मान पर विकिरणों की ऊर्जा नाभिक के उच्च ऊर्जा स्तर में जाने के लिए पर्याप्त होती है, अवशोषण होता है और एक संकेत या सिग्नल प्राप्त होता है, ऐसे स्पेक्ट्रम को हम एनएमआर स्पेक्ट्रम कहते हैं।
इस प्रकार से हमें एनएमआर स्पेक्ट्रम प्राप्त होते हैं। वाई एक्सिस पे विकिरणों की अवशोषण है और एक्स एक्सिस पे चुंबकीय क्षेत्र की शक्ति है। यहाँ हम देख सकते हैं कि डाउन फील्ड लेफ्ट साइड है और up field right hand side है और मिड में एक सिग्नल हमें प्राप्त हो रहा है। Thank you.